Welcome दोस्तों, कैसे आप सभी? उम्मीद करते हैं कि अच्छे होंगे। आज 3 सितंबर 2022 शनिवार का दिन हो गया है। आज के मुख्य समाचार और today breaking news अपडेट में कई तरह की महत्वपूर्ण और बड़ी काम की खबरें लेकर हाजिर हो चुके हैं। सभी खबरें बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण और सेलेक्ट करके लाई गई है। तो आइए दोस्तों, बिना टाइम विलंब के शुरुआत करते हैं आज की पहली बड़ी खबर। ब्रिटेन से आगे निकला भारत, दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बना है। यानी भारत के लिहाज से आर्थिक मोर्चे पर यह गुड न्यूज आई है। ब्रिटेन को पछाड़कर भारत दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन गया है और इसी के साथ ही ब्रिटेन फिसलकर छठे स्थान पर आ गया है। आपको बता दें, एक दशक पहले भारत सबसे बड़ी अर्थव्यवस्थाओं में ग्यारहवें स्थान पर था, जबकि ब्रिटेन पांचवें नंबर पर था। वही दोस्तों, बड़ी खबर आई है सीबीएसई की ओर से महत्वपूर्ण अपडेट जारी हुआ है। कॉलेज एडमिशन के लिए डिजी लॉकर पर अपलोड किए गए डॉक्यूमेंट यानी बारहवीं की मार्कशीट और माइग्रेशन सर्टिफिकेट मान्य किए जाएंगे। केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड ने शुक्रवार को जारी नोटिस में विश्वविद्यालयों से आग्रह किया कि वे डिजी लॉकर पर उपलब्ध सीबीएसई कक्षा बारहवीं की मार्कशीट और माइग्रेशन सर्टिफिकेट स्वीकार करें, क्योंकि वे कानूनी रूप से मान्य है और ऐसे में विद्यार्थियों और अभिभावकों को राहत मिलेगी। आगे बढ़ते दोस्तों, बड़ी खबर आई है, भारतीय नौसेना में आईएनएस विक्रांत शामिल हो गया है। तैयलीस हजार टन वजन का ये जहाज एयरक्राफ्ट कैरियर है, जो पूरी तरह से हमारे देश में यानी स्वदेशी तकनीक से बना हुआ है और इसमें बाईस सौ कंपार्टमेंट और एक बार में सोलह सौ से ज्यादा नौसैनिक इसमें रह सकते हैं। यानी आईएनएस विक्रांत के आने से हिंद महासागर में भारत की ताकत और बढ़ गई है। आईएनएस विक्रांत के अलावा आईएनएस विक्रमादित्य भी भारत के पास है। यानी अमेरिका, यूके, रूस, चाइना और फ्रांस के बाद भारत भी अब उन देशों की लिस्ट में शामिल हो गया है जिसमें स्वदेशी तकनीक से एयरक्राफ्ट कैरियर को बनाने की क्षमता है। यानी आईएनएस विक्रांत की छिहत्तर प्रतिशत चीजें भारत में बनी है। वहीं दोस्तों आगे बढ़ते हैं, बड़ी खबर, दिल्ली एनसीआर की तर्ज पर उत्तर प्रदेश में एससीआर बनाएगी योगी सरकार। लखनऊ समेत कई जिले शामिल हो सकते हैं। राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र यानी एनसीआर की तरह ही अब उत्तर प्रदेश राज्य राजधानी क्षेत्र यानी UP एससीआर भी बनेगा। लखनऊ और कानपुर सहित इसमें सात जिले शामिल हो सकते हैं। जनसंख्या के बढ़ते दबाव को देखते हुए शहरों के सुनियोजित विकास के लिए मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी ने इसकी जरूरत बताई है और निर्देश दिए हैं कि इस संबंध में जल्द से प्रस्ताव तैयार किया जाए। वहीं दोस्तों, यूपीआई पेमेंट से जुड़ी महत्वपूर्ण बड़ी खबर है, यूपीआई को यूएई में मान्यता दी जाएगी। दोनों देशों के बीच संयुक्त आयोग की बैठक में इस तरह की चर्चा हुई है। यानी आने वाले समय में यह संभव होगा कि दुबई, अबू धाबी, शारजाह जाने वाले भारतीय अपने यूपीआई ऐप के जरिए वहां से खरीदारी कर पाएंगे। यानी भारत और संयुक्त अरब अमीरात यूएई के बीच इस बारे में विचार विमर्श शुरू हुआ है और एक दूसरे के तत्काल भुगतान वाले ऐप को मंजूरी दे दी जाए, इस तरह के विचार विमर्श चल रहे हैं। वहीं ऑनलाइन गेमिंग से कमाई पर अब शिकंजा कसा जाएगा, सरकार को टैक्स देना पड़ेगा। अगर आप ऑनलाइन गेमिंग से कमाई करते हैं तो आपको टैक्स देना होगा। अगर आप टैक्स देने से बचते हैं तो आपको आयकर विभाग की तरफ से नोटिस भी आ सकता है। ऑनलाइन गेमिंग से कमाई करने वालों का पता लगाने के लिए विभाग ने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का इस्तेमाल किया है और विभाग का यह कहना है कि इस तरह से कमाई करने वालों को रिवाइज रिटर्न भरना होगा और उन्हें रिवाइज रिटर्न के नियम के मुताबिक कमाई पर तीस प्रतिशत टैक्स भी देना होगा। चाइना के बाद दुनिया में सबसे अधिक ऑनलाइन गेम खेलने वाले लोग भारत में हैं। वही दोस्तों, बड़ी खबर आ रही है, हाल ही के महीनों में इलेक्ट्रिक दोपहिया वाहनों में आग लगने की कई तरह की घटनाएं सामने आ चुकी है और इसे गंभीरता से लेते हुए सरकार ने इसके कारणों का पता लगाने के लिए कमेटी का गठन भी किया था और इसमें दोपहिया वाहनों में लगने वाली बैटरी में दोष पाया गया था, इसलिए सरकार ने इससे जुड़े नियमों को जारी करने का फैसला लिया है और इसके तहत बैटरी सुरक्षा के नए नियम एक अक्टूबर से लागू होने जा रहे हैं। साथ ही गणेश चतुर्थी 2022 से जुड़ा अपडेट है। हैदराबाद में सत्रह हजार नारियल से बनी इको फ्रेंडली Ganesh Ji की प्रतिमा। गणेश चतुर्थी उत्सव पर हैदराबाद में लोगों के लिए भगवान Ganesh Ji की मूर्ति आकर्षण का केंद्र बनी हुई है, यानी भगवान Ganesh Ji की यह मूर्ति सत्रह हजार नारियल का उपयोग करके बनाई गई। वही दोस्तों बड़ी खबर आ रही है, नेशनल सिनेमा डे से जुड़ा अपडेट है और खुश खबर भी है, क्योंकि हमारे देश भर में सिनेमाघरों में 16 सितंबर को सिर्फ पिचहत्तर रुपए में मूवी टिकट मिलेगा, इस तरह की यह खबर है। अमेरिका में सिनेमाघरों में घोषणा की थी कि वे अपने नेशनल सिनेमा डे यानी 3 सितंबर आज तीन डॉलर लगभग दो सौ उनतालीस रुपए की कीमत पर मूवी टिकट देंगे। और इसके बाद मल्टीप्लेक्स एसोसिएशन ऑफ इंडिया और देश भर के सिनेमाघरों ने भी 16 सितंबर को भारत में राष्ट्रीय सिनेमा दिवस मनाने और पिचहत्तर रुपए में टिकट देने का यह बड़ा फैसला लिया है। ई टाइम्स की रिपोर्ट के मुताबिक फिलहाल पूरे एनसीआर में टिकट की औसत कीमत 200 से 300 रुपए के बीच है, लेकिन 16 सितंबर को पिचहत्तर रुपए की मूवी टिकट खरीद कर लोग फिल्में देख पाएंगे। वही दोस्तों अपडेट खबर गुजरात से जुड़ा अपडेट आ रहा है। केजरीवाल का किसानों से वादा, कर्ज करेंगे माफ, यानी लोन माफ किया जाएगा, 12 घंटे बिजली दी जाएगी और भूमि सर्वेक्षण भी दोबारा होगा। आम आदमी पार्टी के संयोजक अरविंद केजरीवाल ने गुजरात में एक और चुनाव पूर्व गारंटी की घोषणा करते हुए शुक्रवार को कहा है, उनकी पार्टी अगर राज्य में सत्ता में आए तो किसानों का लोन माफ किया जाएगा और किसानों से न्यूनतम समर्थन मूल्य पर उपज खरीदने की व्यवस्था भी की जाएगी। अगर आम आदमी पार्टी सत्ता में आती है तो हम दिन में बिजली देंगे और वो भी बारह घंटे के लिए। साथ ही दोस्तों अपडेट खबर है, केंद्र सरकार ने एक बड़ा फैसला लिया है। माता और बहनों के लिए बड़ी काम की खबर है। जन्म के बाद बच्चे की मृत्यु पर महिला कर्मचारी साठ दिनों की छुट्टी की हकदार होगी। कार्मिक और प्रशिक्षण विभाग डीओपीटी द्वारा शुक्रवार को जारी एक आदेश में कहा गया कि जन्म के तुरंत बाद बच्चे की मृत्यु के मामले में केंद्र सरकार की सभी महिला कर्मचारी साठ दिनों के विशेष मातृत्व अवकाश के हकदार होंगी। आदेश में कहा गया कि स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय के परामर्श से मामले पर विचार किया गया। जन्म के तुरंत बाद मृत जन्म बच्चे या फिर बच्चे की मृत्यु के कारण होने वाले संभावित भावनात्मक आघात को ध्यान में रखते हुए महिला केंद्रीय सरकारी कर्मचारी को साठ दिनों का विशेष मातृत्व अवकाश देने का निर्णय हुआ है। सभी मंत्रालय और विभागों को आदेश जारी हो गए। वहीं बड़ी खबर, चार सितंबर को भारत और पाकिस्तान मैच तय हो गया है। एशिया कप में पाकिस्तान और हांगकांग के बीच खेले गए ग्रुप मुकाबले को पाकिस्तान टीम ने एक सौ पचपन रन से जीत लिया है और इसी के साथ अब यह तय हो गया कि भारत और पाकिस्तान के बीच एक और मुकाबला दर्शकों को देखने को मिलने वाला है और यह मैच चार सितंबर को खेला जाएगा। वही दोस्तों ब्रिटेन में प्रधानमंत्री का चुनाव खत्म हो गया है, सोमवार को रिजल्ट आएंगे। बोरिस जॉनसन के स्थान पर कंजर्वेटिव पार्टी के नेता और ब्रिटेन के प्रधानमंत्री पद के लिए पूर्व वित्त मंत्री ऋषि सुनक और विदेश मंत्री लिज ट्रस के बीच दौड़ के क्रम में शुक्रवार को अंतिम चरण का मतदान संपन्न हो गया। साथ ही अपडेट खबर देख पा रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट ने चार दिनों में निपटाए करीब तेरह सौ मामले। सीजेआई ने कहा है तेजी जारी रहेगी। सीजेआई ललित जी ने कहा कि पिछले दो दिनों में एक सौ रेगुलर मामलों का निपटारा किया गया है और उन्होंने कहा कि हम नियमित मामलों के निपटान पर अधिक जोर दे रहे हैं। वही दोस्तों, राजस्थान में बिजली संकट से जुड़ी बड़ी खबर आ रही है। कई गांवों में रोज पांच घंटे तक कटौती हो रही है। राजस्थान में बिजली संकट गहराता जा रहा है और मानसून की बेरुखी से कृषि के क्षेत्र में भी बिजली की मांग बढ़ गई है। बिजली की मांग बढ़ने से हालात ऐसे हो गए हैं कि शाम के समय सात बजे से रात ग्यारह बजे तक जब बिजली की सबसे ज्यादा डिमांड होती है, तब ग्रामीण क्षेत्रों में दो घंटे तक का कट लगाया जा रहा है। वहीं अपडेट खबर देख पा रहे हैं, महाकाल के भक्तों के लिए खुश खबर आई है, उज्जैन तक चलाई जाएगी इंदौर मेट्रो। यानी बाबा महाकाल के भक्तों के लिए बड़ी खुशखबरी सीएम शिवराज सिंह चौहान ने दी है। उन्होंने घोषणा की है कि इंदौर मेट्रो ट्रेन को उज्जैन तक चलाया जाएगा, जिससे महाकाल जाने वाले भक्तों को सुविधा हो जाएगी। साथ ही बड़ी खबर आ रही है, सीएम धामी ने महिलाओं के तीस प्रतिशत आरक्षण मुद्दे पर बड़ा बयान दिया है। उन्होंने कहा कि भले ही महिलाओं के तीस प्रतिशत आरक्षण के खिलाफ हाईकोर्ट ने फैसला दिया हो, लेकिन हमारी सरकार प्रतिबद्ध है और ये आरक्षण व्यवस्था उत्तराखंड में लागू की जाए, इसलिए हम ये लड़ाई सुप्रीम कोर्ट तक लड़ने के लिए तैयार हैं। हम अपने इस एजेंडे की जबरदस्त पैरवी शीर्ष कोर्ट में करेंगे। साथ ही अपडेट खबर, एक और भारतीय को दुनिया में मशहूर इस कंपनी की कमान। दरअसल स्टारबक्स के मैनेजमेंट ने भारतीय मूल के लक्ष्मण नरसिम्हन को कंपनी का मुख्य कार्यकारी अधिकारी सीईओ नियुक्त करने का ऐलान कर दिया है। दिग्गज कॉफी कंपनी स्टारबक्स ने अपनी कमान एक भारतीय के हाथों में सौंप दी है। साथ ही बड़ी खबर देख पा रहे हैं, नीतीश कुमार को मणिपुर में बड़ा झटका, जदयू के पांच विधायक भाजपा में शामिल हुए हैं। वहीं दोस्तों बड़ी खबर आ रही है हम शक्ल को लेकर। यानी दोस्तों सोशल मीडिया के इस जमाने में हर दिन किसी ना किसी सेलिब्रिटी का डुप्लीकेट वायरल होता रहता है। कुछ वक्त पहले इंटरनेट पर आलिया भट्ट की हम शक्ल वायरल हो रही थी, वहीं अब ऐश्वर्या राय की डुप्लीकेट सबका ध्यान खींच रही है। ऐश्वर्या की हम शक्ल का वीडियो तेजी से वायरल हो रहा है। इस दफा यूजर्स को आशिता राठौड़ में ऐश्वर्या राय के हम शक्ल दिखाई दे रही है। आशिता राठौड़ की अदाएं फैंस को इतना पसंद आई है कि उनका वीडियो हर जगह वायरल होने लगा है और देखते ही देखते वो सोशल मीडिया सेंसेशन बन गई है। दरअसल आशिता ऐश्वर्या के सॉन्ग पर लिप सिंकिंग करते हुए शॉर्ट वीडियोस बनाती हैं और ऐसे में इंटरनेट को एक बार फिर ऐश्वर्या राय की हम शक्ल मिली है। वही दोस्तों बड़ी अपडेट खबर आ रही है, बिहार पुलिस विभाग में सिपाही के 8,415 रिक्त पदों पर चयन के लिए फाइनल रिजल्ट जारी कर दिया गया है। C S B C dot B I H dot N I C dot in पर रिजल्ट चेक किया जा सकता है। साथ ही आपको बता दें, किसान भाइयों को कमाई करने का बड़ा मौका, सरकार ने मोटे अनाज की खरीद का लक्ष्य दोगुना कर दिया है। चालू खरीफ मार्केटिंग सीजन में मोटे अनाज की खरीद का लक्ष्य तेरह दशमलव सात शून्य लाख टन निर्धारित किया गया है, जबकि पिछले साल मोटे अनाज की कुल खरीद छह दशमलव तीन शून्य लाख टन हुई थी। वही दोस्तों बड़ी खबर, देहरादून में भारतीय मानक ब्यूरो की टीम ने बिना लाइसेंस हॉलमार्क ज्वेलरी बेचते दो सुनार पकड़े। साथ ही UP news update, Uttar Pradesh roadways की बसों में क्रेडिट और डेबिट कार्ड से भी टिकट खरीद सकेंगे, SBI के साथ करार हुआ है। यानी बसों में क्यूआर कोड के जरिए यूपीआई से भुगतान के बाद अब डेबिट और क्रेडिट कार्ड से भी भुगतान हो पाएगा। साथ ही बिहार न्यूज अपडेट है, स्मार्ट प्रीपेड मीटर के उपभोक्ताओं के लिए गुड न्यूज आई है। मैसेज के जरिए अब आपको पूरा हिसाब मिलेगा। 30 सितंबर तक स्मार्ट प्रीपेड से जुड़ी समस्याओं का निदान भी किया जाएगा।
बड़ी खबर, पशुओं और मूंग की फसल में फैला पीला मोजक वायरस, किसान भाइयों ने राहत राशि दिलवाने की मांग की है। हरियाणा में पिछले काफी समय से किसान भाई प्राकृतिक आपदाओं की मार झेलते आ रहे हैं। पशुओं में तेजी से फैल रही लंपी स्किन बीमारी फैल रही थी कि अब मूंग की फसल में भी पीला मोजक वायरस तेजी से फैल रहा है, जिससे फसलें लगातार खराब हो रही है। साथ ही दिल्ली न्यूज अपडेट, हवाई यात्रियों के हक में बड़ा फैसला हुआ है। अनाउंसमेंट न होने पर फ्लाइट छूटी तो विमानन कंपनी जिम्मेदार होगी। यानी हवाई यात्रियों को बड़ी राहत देते हुए उपभोक्ता विवाद निवारण आयोग ने उनके हक में यह बड़ा फैसला सुनाया है। अपने एक फैसले में सीडीआरसी ने कहा कि अगर विमान को लेकर अनाउंसमेंट न होने पर यात्री की फ्लाइट छूट जाती है तो इसके लिए यात्री नहीं बल्कि विमानन कंपनी जिम्मेदार होगी। दरअसल दिल्ली से हैदराबाद जा रहे एक यात्री की फ्लाइट अनाउंसमेंट नहीं सुनाई देने की वजह से छूट गई थी। साथ ही दोस्तों चाइना ताइवान टेंशन अपडेट है। ताइवान ने चीनी सेना को चेतावनी दी है और कहा कि चीन को संयम बरतना चाहिए। वहीं बड़ी खबर आ रही है, अगले साल नासा के अंतरिक्ष यात्री 10 दिनों के लिए अंतर्राष्ट्रीय स्पेस स्टेशन जाएंगे और वहां पहुंचने के बाद एक्सियोम के अंतरिक्ष यात्री लैब में 10 दिन तक रहेंगे। वहीं बड़ी खबर, दिल्ली मेट्रो के लाखों यात्रियों के लिए अच्छी खबर आई है। समय बचाएगी नई टेक्नोलॉजी, सभी मेट्रो स्टेशन पर सुविधा उपलब्ध होगी। दिल्ली मेट्रो स्टेशनों पर आधुनिक स्कैनर लगाए जाएंगे। दिल्ली मेट्रो सुरक्षा जांच के लिए स्टेशनों पर नई और आधुनिक व्यवस्था करने जा रहा है और डीएमआरसी अपने मेट्रो स्टेशनों पर आधुनिक स्कैनर लगाएगा, जहां लगेज चेक करने में कम से कम समय लगेगा। वहीं लगेज में मौजूद छोटी से छोटी चीज को भी आधुनिक स्कैनर स्कैन करेगा। बड़ी खबर, इंडियन रेलवे न्यूज अपडेट है। रेलवे ने बड़ा निर्णय लिया है। नियुक्ति के लिए आईआईटी या एनआईटी से स्नातक की अनिवार्यता समाप्त, बोर्ड ने आदेश जारी किया है। अनुकंपा के आधार पर दी जाने वाली नियुक्ति में रेलवे बोर्ड ने यह बड़ा बदलाव किया है। अब किसी भी मान्यता प्राप्त तकनीकी विश्वविद्यालय इंजीनियरिंग कॉलेज से प्रथम श्रेणी में बीटेक पास करने वाले रेल कर्मियों के अनुकंपा के आधार पर सीनियर सेक्शन इंजीनियर बन सकते हैं और इससे रेल कर्मचारियों के बच्चों को काफी फायदा मिलेगा। रेल कर्मचारी संगठनों ने रेलवे के इस निर्णय का स्वागत भी किया है। साथ ही दोस्तों 8 सितंबर को आ रही है महिंद्रा की नई इलेक्ट्रिक कार, सामने आया इसका वीडियो। 15 सेकंड के वीडियो में इलेक्ट्रिक कार की झलक दिखाई गई है। साथ ही राजस्थान बोर्ड ने 10वीं और 12वीं की सप्लीमेंट्री परीक्षा का परिणाम घोषित कर दिया है। इसके अलावा ओला एस वन से जुड़ा अपडेट आया। पहले दिन ही Ola S one electric scooter के लिए दस हजार बुकिंग हो गई है। वहीं एशिया कप से जुड़ा अपडेट आ रहा है। भारत को बड़ा झटका लगा है। Star allrounder Ravindra Jadeja Asia cup से बाहर हो गए। उनके स्थान पर भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड ने अक्षर पटेल को टीम में शामिल किया है। बीसीसीआई ने बताया कि जडेजा के दाएं घुटने में चोट लगी और वह टूर्नामेंट से बाहर हो गए। वहीं मानसून ने बदला विदाई का इरादा, राजस्थान में फिर से भारी बारिश होने का अलर्ट। समय से पहले विदाई लेने जा रहे मानसून का एक बार फिर से इरादा बदल गया और अब उसने विदाई को टाल दिया है, जिसके चलते देश के कई हिस्सों में भारी बारिश का दौर फिर से शुरू हो गया है। राजस्थान में भी लगभग बादलों से खाली हो चुके आसमान में एक बार फिर कई इलाकों में बादलों की गड़गड़ाहट शुरू हो गई, जिसके चलते प्रदेश के कई हिस्सों में मध्यम तो कहीं कहीं भारी बारिश का दौर भी चलने लगा। 8 सितंबर से प्रदेश में फिर से भारी बारिश होने के आसार हैं। मौसम विभाग के मुताबिक राजस्थान में एक बार फिर से 8 सितंबर के बाद कई जिलों में बारिश की गतिविधियां बढ़ेंगी। 11 जिलों में भारी बारिश होने की संभावना रहेगी।
साथ ही SBI कार्ड ने लॉन्च किया कैशबैक SBI कार्ड, हर खरीदारी पर तगड़ा कैशबैक मिलेगा। वहीं येस bank ने एनआरआई एफडी के ब्याज दरों में इजाफा कर दिया है। वही दोस्तों नोएडा न्यूज आ रहा है, नोएडा में फर्जी एमबीबीएस डिग्री के सहारे आईवीएफ सेंटर खोला था, महिला की मौत के बाद राज खुल गया। जांच के दौरान डॉक्टर के मेडिकल सर्टिफिकेट्स का वेरिफिकेशन किया गया, लेकिन वेरिफिकेशन के दौरान डिग्री फर्जी पाई गई। छत्तीसगढ़ में चार लाख से ज्यादा सरकारी कर्मचारियों की हड़ताल खत्म हो गई है। छत्तीसगढ़ में करीब दस दिनों से चल रही सरकारी अधिकारी और कर्मचारियों की हड़ताल खत्म हो गई है। अधिकारी कर्मचारी फेडरेशन ने हड़ताल खत्म करने का ऐलान कर दिया है। आइए दोस्तों अब आपको बताते हैं gold price today, silver price today update की जानकारी। सोने चांदी के भाव क्या चल रहे हैं। शुक्रवार को सोना पचास हजार पांच सौ चौरासी रुपए प्रति दस ग्राम पर रहा, वहीं चांदी बावन हजार चार सौ बहत्तर रुपए प्रति किलोग्राम पर रही। वहीं आपको बता दें बीते चौबीस घंटे में हमारे देश में कोरोना वायरस के छह हजार एक सौ अड़सठ नए मामले सामने आए हैं, साठ हजार से कम एक्टिव केस हो गए हैं। आइए दोस्तों अब बात कर लेते हैं Weather न्यूज टुडे, आज का मौसम कैसा रहेगा। संपूर्ण भारत का आज 3 सितंबर 2022 का मौसम पूर्वानुमान, मौसम की जानकारी का ताजा अपडेट आ चुका है। अगले 24 घंटों के दौरान मौसम की संभावित गतिविधियों में असम, मेघालय, अरुणाचल प्रदेश, उप हिमालय, पश्चिम बंगाल, सिक्किम, उत्तरी बिहार, लक्षद्वीप के कुछ इलाके और अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में मध्यम बारिश के साथ ही कहीं कहीं भारी बरसात भी हो सकती है। वहीं पूर्वी राजस्थान, मध्य प्रदेश के कुछ इलाके और केरल में हल्की से मध्यम बारिश के साथ ही एक या दो स्थानों पर भारी बरसात भी हो सकती है। उत्तरी छत्तीसगढ़, झारखंड, बिहार के शेष इलाके, उत्तराखंड, शेष मध्य प्रदेश, कर्नाटक, कोंकण और गोवा और मध्य महाराष्ट्र में भी हल्की से मध्यम बारिश होने की संभावना है। वहीं हिमाचल प्रदेश, उत्तर प्रदेश, गुजरात, तमिलनाडु और तेलंगाना में हल्की बारिश होने का अनुमान है। और इसी के साथ ही दोस्तों आज के मुख्य समाचारों में फिलहाल बस इतना ही अपडेट। प्लीज लाइक, शेयर और सब्सक्राइब। और हाँ दोस्तों, घंटी वाला आइकन, बेल आइकन नहीं प्रेस किया तो वो भी कर लीजिए ताकि आपको वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल पाएंगे। वीडियो पूरा देखने के लिए आपका दिल से शुक्रिया और धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।